आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि बिना मोबाइल नंबर यूज़ किए अनलिमिटेड ईमेल आईडी कैसे बनाते हैं। सो फ्रेंड्स, कभी-कभी क्या होता है कि जब भी हम कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं और एक नया अकाउंट बनाते हैं तो वहाँ पर हमें एक ईमेल आईडी की ज़रूरत पड़ती है और पासवर्ड तो हम अपने हिसाब से सेट कर ही लेते हैं। या किसी किसी वेबसाइट पर जब हम जाते हैं तो वहाँ पर भी हमें अकाउंट क्रिएट करना पड़ता है उस वेबसाइट के टूल्स यूज़ करने के लिए, तो वहाँ पर भी हमें एक ईमेल आईडी की ज़रूरत पड़ती है और पासवर्ड तो हम अपने हिसाब से बना ही लेते हैं। तो इस वीडियो को देखने के बाद बिना मोबाइल नंबर यूज़ किए ही अनलिमिटेड ईमेल आईडी बना पाएंगे और उस ईमेल आईडी को आप जितने समय तक चाहें उतने समय तक यूज कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, करते हैं वीडियो को स्टार्ट।
फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एक स्क्रीनशॉट दिखाई दे रहा होगा। इस वेबसाइट पर हमें अकाउंट क्रिएट करने के लिए एक यूज़र नेम, तो यूज़र नेम अपने हिसाब से कुछ भी रख लेंगे, एक ईमेल एड्रेस और पासवर्ड चाहिए। तो यूज़र नेम और पासवर्ड तो हम अपने हिसाब से खुद क्रिएट कर लेंगे, लेकिन ईमेल एड्रेस कहाँ से लाएंगे? बहुत सारे लोग हैं जो ईमेल एड्रेस मोबाइल नंबर से क्रिएट किया हुआ यूज़ नहीं करना चाहते हैं। तो ऐसे में क्या करेंगे, चलिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है temporary temporary email temporary email generator आपको सर्च करना है। सर्च करने के बाद आपको सबसे ऊपर वाला वेबसाइट ओपन करना है। सो फ्रेंड्स, कुछ टाइम आपको वेट करना है। वेट करने के बाद आपको एक ईमेल यहाँ पे दे दिया जाएगा। इसको आपको यहाँ पर क्लिक करके कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको जहाँ पर भी कॉपी करने के बाद आप जहाँ पर भी अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं, अगर किसी एप्लीकेशन में अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं तो एप्लीकेशन ओपन कर लीजिए, या अगर आप वेबसाइट पर अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं तो वेबसाइट ओपन कर लीजिए। जैसे यहाँ पे मैं एक वेबसाइट ओपन किया हूँ N I maker dot com, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको अकाउंट क्रिएट करके दिखाऊंगा इस ईमेल का यूज़ करके। तो यहाँ पर सबसे पहले हम यहाँ पर एक यूज़र नेम सेलेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमने एक यूज़र नेम सेलेक्ट किया और जो हमने ईमेल कॉपी किया है उसको यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद यहाँ पर हम एक पासवर्ड जनरेट करेंगे। पासवर्ड जनरेट करने के बाद I agree to all पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर साइन अप पर क्लिक कर देंगे। ध्यान ये रखना है कि आपको इस ईमेल को किसी नोटपैड में नोट कर लेना है और पासवर्ड को भी नोट कर लेना है, ताकि अगले बार जब भी आप इस अकाउंट को लॉगिन करना चाहें तो बहुत ही आसानी से लॉगिन कर पाएँ। उसके बाद साइन अप पर क्लिक करेंगे।
सो फ्रेंड्स, यहाँ पर an activation link has been sent to your email, email पर एक मैसेज गया है। तो यहाँ पर हम फिर से उसी पेज पे आएंगे और यहाँ पर देखेंगे तो एक मैसेज आया हुआ है। इसको क्या करना है, ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर एक्टिवेट माई अकाउंट दिया है, इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमारा अकाउंट ओपन हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा अकाउंट क्रिएट होकर तैयार हो गया है। अगर आपको टेम्परेरी ईमेल बदलना है, दूसरा टेम्परेरी ईमेल चाहिए, तो आपको यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन मिलेगा। जब आप डिलीट पे क्लिक करेंगे तो ये जो है ईमेल चेंज हो जाएगा और आपको दूसरा ईमेल प्रोवाइड कर दिया जाएगा। इस तरह से आप जितना चाहें उतना ईमेल आईडी क्रिएट कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में, वो भी बिना मोबाइल नंबर यूज़ किए। सो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आपको यह हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करके जाइएगा।